ये है जबरोनिक जब का ये वायरलेस माउस जो कि मैंने 449 रूपीस में पर्चेस किया है एंड इस माउस का हाइलाइटिंग फीचर्स ये है कि इसमें कनेक्शन के दो आप्शन है Bluetooth and Receiver तो इस माउस को आप आसानी से दो डिवैस के साथ कनेक्शन कर सकते हो तो बॉक्स में आपको सिर्फ माउस ही मिलता है Manual वगरा कुछ भी नहीं है क्योंकि माउस की Almost सारे Information बॉक्स पे लिखी हुई है तो Finally ये रहा माउस Black and Gray कलर की Combination में है लॉक्स वाइस काफ़ी अच्छा लग रहा है एंड इसमें दो कलर्स के आप्शन आते है माउस का साइज थोड़ा Compact है कंपेर टो अधर माउस बाकी माउस की Shape and Design Ergonomically Comfort के लिए ही बने है तो वाकए में Hold करने में काफ़ी Comfortable है एंड दोनो साइड में Glossy Finish में ऐसी Patterns है तो इस Price Range में माउस की Overall Build Quality काफ़ी अच्छी है Backside में On-Off Switch है एंड ये बटन Bluetooth Discoverable Mode के लिए या फिर Multiple Device में Switch करने के लिए यूज़ कर सकते हो एंड ये Small LED Indication है Green Bluetooth के लिए एंड रेड Receiver के लिए एंड ब्लूटूथ से Connect करने के लिए ये बटन को 3 सेकंड के लिए प्रेस करना है एंड ये LED Blink हो रही है मतलब कि ये Bluetooth Discoverable Mode में है उसके बाद Bluetooth सेटिंग में Add Bluetooth Device में Zapp Kai को Select करना है एंड ये Connect हो चुका है बाद की इसमें Bluetooth का कौन सा वर्जन यूज किया है उसके कोई Information नहीं है लेकिन ये काफी Fast Multiple Device में Switch करता है तो PC Bluetooth से Connected है एंड लैप्टॉप Receiver से Connected है बाद की यहाँ पे Receiver को Store कर सकते हो एंड इसल डेबल एसाइस का लगता है जो कि आपको पर्चेस करना पड़ेगा इसके साथ नहीं आता है क्लिक्स की क्वालिटी इसमें वन अफ दी बेश्ट है सॉफ्ट एंड साइलेंट है एंड ये स्क्रॉल विल रबर मेट्रियल में है एंड ऐसी कुछ टेक्स्चिर में है एंड ये भी काफे स्मूटली स्क्रॉल होता है लेकिन उपर की तरफ स्क्रॉल करने पर कभी-कभी ऐसी वियर्ड साउंड भी आती है डी पी ए इसमें 1500 है जो कि नॉर्मल 24 या फिर 32 इंच मॉनिटर के लिए सॉफिशन्ट है बाकि माउस 10-15 मिनिट्स तक आइडल में रहने पर स्लिप मोड में चला जाता है तो इसे वापस ओन करने के लिए कोई भी बटन को प्रेस कर सकते हो एंड ये माउस का वेट है विट सल गेमिंग टेस्ट तो नॉर्मल गेमिंग में कोई लेटेंसी फिल नहीं हो रही है बाकि FPS शूटिंग गेम के लिए कोई और गेमिंग माउस ले सकते हो तो और ओरल ये माउस इस प्रेस में मुझे काफी अच्छा लगा बिल्ड कॉलिटी अर्गनोमिक्स में बेस्ट है क्लिक सॉफ्ट एंड साइलेंट है ब्लुटूथ कनेक्शन का आप्शिन है बाकि ये सेल इसमें फ्रे में मिलते तो काफी अच्छा रहता